हेलो friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज जो मैं रेसिपी बनाने जा रही हूँ बहुत ही फ़ायदा का चीज़ है फ्रेंड। अगर आपको घुटनों में दर्द वगैरह रहता है तो उसमें काफ़ी ये फ़ायदा करता है, हड्डियों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए हम बनाते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही झटपट से बन जाती है, बहुत जल्दी बनी थी ये जब मैं बनाई थी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक लोहे के कढ़ाई बैठा ली हूँ, कोई सा भी आप बर्तन बैठा लीजिएगा। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल दी हूँ तिल, तो वाइट तिल है फ्रेंड, सेसम सीड्स जिसको बोलते हैं हम, तो वही है। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर रोस्ट कर ली हूँ, इसे ड्राई रोस्ट कर ली हूँ। दो बड़ा चम्मच की जितना मैं यहाँ पर ड्राई रोस्ट करी हूँ। यहाँ पर देखिए इसको मैं निकाल ली हूँ, ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। और फिर उसी कढ़ाई में मैं यहाँ पर घी डाल रही हूँ, तो एक बड़ा चम्मच में घी डाल रही हूँ। घी जैसे ही मेल्ट हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे ये, इसको आप क्या बोलते हैं ज़रूर बताइएगा। ये लोटस सीड्स है, फूल मखाना, तो उसी का मैं आज रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो ये ढाई सौ ग्राम का पैकेट था फ्रेंड, तो ये ढाई सौ ग्राम मैं डाल दी हूँ पूरा पैकेट खोल करके। इसको हमें अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है, बिल्कुल अच्छी तरह से करना है जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। जब आप रोस्ट करिएगा ना, थोड़ा सा ये कम होने लगेगा क्वांटिटी में, जितना डालिएगा उसका बिल्कुल थोड़ा सा होने लगेगा। उसके बाद आप इस तरह से उठा करके आप तोड़ करके देखिए तो बिल्कुल क्रंची हो जाता है, तो ये टूट जाता है इस तरह से। तो इसी तरह से आपको तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैं भून ली हूँ, अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको हम निकाल लेते हैं। और अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, यहाँ पर मैं गुड़ ले रही हूँ, तो पाउडर वाला है तो वो भी ले सकते हैं आप, बट मेरे पास इस तरह से था, आज पाउडर वाला ख़त्म था। तो मैं जितना ग्राम्स में ली थी मखाना ना, उतना ही ग्राम्स में गुड़ ली हूँ। तो गुड़ को थोड़ा सा मैं यहाँ पर कट कर लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं गुड़ को कट कर ली हूँ। और अब हमें क्या करना है, चलना है फिर से मैं मुझे गैस की तरफ। और प्लीज़ फ्रेंड, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और यूट्यूब चैनल में पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और फेसबुक पेज पर देख रहे होंगे तो फॉलो कीजिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा आपकी मेरी रेसिपी कैसी लगती है फ्रेंड। काफ़ी दिन से वीडियो बना रही हूँ, एक भी वीडियो वायरल नहीं हुआ है फ्रेंड, तो प्लीज़ आप सब मुझे हेल्प कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और यहाँ पर देखिए उसी कढ़ाई में मैं एक चम्मच और घी डाल दी हूँ। और घी डालने के बाद मैं ये गुड़ को डाल दी हूँ और फ्लेम को लो रखी हूँ। इसको धीरे धीरे हमें कर कर मेल्ट कर लेना है। अगर आपको लग रहा है थोड़ा सा पानी ज़रूरत पड़ेगा तो आप एक दो चम्मच इसमें पानी डाल सकते हैं। और यहाँ पर देखिए गुड़ मेल्ट हो गई है। और उसके बाद हमें इस तरह से चलाते रहना है। आप चाहें तो एक चुटकी मीठा सोडा भी डाल सकते हैं, बट मैं नहीं डाली हूँ यहाँ पे। अब यहाँ पर हम डाल देंगे ये जो रोस्ट करके रखी थी ना मखाना, ये भी ठंडी हो गई। ठंडी हो जाएगा तो और क्रंची हो जाएगा। और वाइट तिल जो था उसको भी हम डाल देते हैं। और थोड़ा सा मैं एक चम्मच के जितना सौंफ डाल रही हूँ फ्रेंड, तो इसको भी हम डाल देंगे, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है।
और अब सबको हमें क्या करना है, मिक्स करना है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर काला नमक डाल रही हूँ, ब्लैक सॉल्ट, तो एक चुटकी के जितना डाल दीजिएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आता है डालिएगा तो। नहीं पसंद है तो स्किप कर दीजिएगा, लेकिन डालिएगा तो बहुत अच्छा इससे टेस्ट आता है। उसके बाद अच्छी तरह से फ्लेम को लो ही रखिएगा, आप इसको लगातार चलाते रहिएगा जब तक ये अच्छी तरह से ड्राई ना हो जाए। तो मैं फ्लेम को लो ही रखी हूँ, ध्यान रखिएगा ज़्यादा तेज़ नहीं होना चाहिए गैस को, बिल्कुल लो फ्लेम पे ही करिएगा, ना ही तो मीडियम ना ही तो हाई। और धीरे धीरे इसको पकाना है इस गुड़ में। देखिए अपने आप ये गुड़ सूख जाता है, मतलब जो पानी पानी था ना गुड़, अपने आप गुड़ बनाने लगेगा, वापस अपना गुड़ फॉर्म में आ जाता है। और यहाँ पर देखिए बहुत अच्छी तरह से कोटिंग हो गई है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। और इसको गरम गरम में ही अगर आपको चिपक जा रहा है एक में दो तीन जैसे कि लग जा रहा है तो आप इसको तोड़ लीजिएगा। अलग अलग सारे दानों को हमें कर लेनी है, बट हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ा इसको अलग अलग करने में, ये ऑलरेडी हो ही रखा था, थोड़ा बहुत था उसको मैं तोड़ करके अलग अलग कर ली हूँ। और ये बहुत क्रंची क्रिस्पी बनता है फ्रेंड। तो मैं इस तरह से बना करके रखती हूँ स्नैक्स में, और ये ऑफिस के लिए मैं ज़्यादातर बनाती हूँ क्योंकि टेबल पर ऑफिस में डब्बा में भर करके देना ही रहता है मुझे कुछ ना कुछ उनको स्नैक्स में, तो मैं ज़्यादातर ऑफिस के लिए यही सब बनाती रहती हूँ। तो यहाँ पर देखिए बहुत अच्छा से क्रंची बना है और इसमें तिल सौंफ डाली हूँ तो और टेस्ट अच्छा आ गया है। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड बहुत आसानी से बन गया ना, मैं बोल रही थी बहुत ही ईजी तरीका है बनाना। तो इस तरह से मैं डब्बे में पैक करके और दे देती हूँ ऑफिस में, एक एक आध हफ्ता में ये ख़त्म हो जाता है। तो इस तरह से देखिए मैं बंद कर दे रही हूँ। और प्लीज़ फ्रेंड आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मुझे सपोर्ट कीजिए आप सब। यहाँ पर देखिए इस तरह से हमारा बन कर के तैयार हो गया है यार गुड़ और मखाना वाला रेसिपी फ्रेंड। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।